ये जवानी है दीवानी। करें शुरू वीडियो, चलो करते हैं। गाइस जब भी हमें कोई नया फ़ोन या फिर dslr कैमरा खरीदना होता है तो हमारे माइंड में वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले सवाल ये आता है कि ये हमें किस रेजोल्यूशन में वीडियो शूट करके देगा, हमें 4K में वीडियो मिलेगी या फिर Full HD में। एंड गाइस आजकल मोस्टली कैमराज और मोबाइल फ़ोन्स 4K video shoot तो करते ही हैं, बट 4K video के भी कुछ फ़ायदे और नुकसान या हम बुराई कह सकते हैं वो होती है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे 4K video versus full HD video resolution में और पता लगाएंगे कि इन दोनों में से कौन सा बेस्ट है, किस सिचुएशन में, किस रेजोल्यूशन में आपको शूट करना चाहिए। सो हे गाइज, मेरा नाम साहिल है और आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इस लाल बटन को दबाकर और आप भी शामिल हो जाइए मेरे यूट्यूब परिवार में। तो आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं।
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो सबसे पहले बात करते हैं गाइस 4K video की बेनिफिट्स की। तो 4K video का जो रेजोल्यूशन होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, जिसमें हमें 3840 इंटू में 2160 का रेजोल्यूशन मिल जाता है, जो Full HD 1920 into में 1080 से काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। जिससे फ़ायदा ये होता है गाइस कि 4K video में ज़्यादा क्लैरिटी होती है, जो डिटेल्स होती है वो 4K resolution में हमें ज़्यादा मिलती है। और अगर आप 4K video को 4K screen या फिर 4K TV पर देखें तो ये तो और भी मज़ेदार बात हो जाती है और वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लगती है, स्पेशली अगर आप बड़े 4K TV पर देखें तो। दूसरा बेनिफिट है 4K video में शूट करने का वो है फ्लेक्सिबिलिटी। गाइज आप 4K video को Full HD video में भी डाउन स्केल कर सकते हैं, जिससे होता क्या है कि आपको ज़्यादा रेजोल्यूशन में शूट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो मान लीजिए अगर आपने वीडियो 4K resolution में शूट करी है और आपको उसे डाउन स्केल करना है Full HD में, तो वो पॉसिबल भी है और जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वीडियो की वो भी बरकरार रहती है Full HD वर्जन में भी। अब चलते हैं गाइस नेक्स्ट बेनिफिट की तरफ। तो अगर आप प्रोफेशनली वेडिंग शूट करते हैं या फिर कमर्शियल शूट करते हैं तो इस चीज़ में आपको 4K video काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है, क्योंकि आप 4K video के नाम पर मतलब 4K video offer करके क्लाइंट से ज़्यादा अच्छा चार्ज कर सकते हैं। होता क्या है कि गाइज अगर आप 4K video का ऑप्शन भी देते हैं तो इससे आपकी ओवरऑल जो प्रोडक्शन क्वालिटी है, जो ब्रांड की वैल्यू है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और जो ओवरऑल इम्पैक्ट पड़ता है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पड़ता है, क्योंकि आप एक तरह से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आप ऑफर कर रहे हैं क्लाइंट को। एंड गाइस जो दिखता है वो बिकता है। मान लीजिए क्लाइंट बिल्कुल नया है, उन्हें नहीं पता 4K resolution क्या होता है, और अगर आपका 4K video का सैंपल सिलेक्ट हो जाता है या फिर उन्हें काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस कर जाता है तो जाहिर सी बात है कि आपकी डील तो पक्की हो ही जानी है। तो कहीं ना कहीं 4K video जो है वो अपील करती है क्लाइंट को कि हाँ इस वीडियो में कुछ बात है, बहुत ही ज़्यादा क्लियर है। video editing के पॉइंट ऑफ व्यू से भी गाइस 4K video का काफ़ी ज़्यादा हमें बेनिफिट होता है, क्योंकि 4K video में अगर हम मान लीजिए हमें रिकम्पोज करना है, हम चाहते हैं कि हम थोड़ा बहुत एरिया क्रॉप करना चाहते हैं, तो वो हम ईजिली कर सकते हैं 4K video resolution में। बट Full HD video में अगर आप ऐसा करेंगे, थोड़ा बहुत एरिया क्रॉप करेंगे जो आपको अननेसेसरी लग रहा है, तो हो सकता है कि आपकी जो वीडियो की क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाए। वो डिपेंड करता है कि आप कितना एरिया उसमें क्रॉप कर रहे हैं। बट 4K video में हमें ऐसी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। तो ये कुछ मेन बेनिफिट्स हैं 4K में शूट करने के। बट कुछ सिचुएशन में 4K में शूट करना काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है और उस जगह पर हमें Full HD video में शूट करना पड़ता है। तो 4K video shoot करने का मतलब होता है गाइस कि आपको हर चीज़ जो है लेटेस्ट चाहिए। कहने का मतलब ये है, मान लीजिए आप एडिटिंग कर रहे हैं और एडिटिंग के लिए अगर आप नॉर्मल पीसी यूज़ कर रहे हैं 4K video को एडिट करने के लिए, तो वो पॉसिबल नहीं है। आपका सिस्टम या तो हैंग होने लग जाएगा या फिर जो वर्क फ्लो है वो प्रॉपरली रन नहीं करेगा। तो बेसिकली आपको 4K video edit करने के लिए पावरफुल लैपटॉप चाहिए, पावरफुल पीसी चाहिए, जिसका ग्राफिक कार्ड, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो, ताकि वो उस फुटेज को स्मूथली रन कर पाए। तो 4K video के लिए गाइस आपको पावरफुल लैपटॉप तो चाहिए ही चाहिए। तो ये एक मेजर ड्रॉबैक लगता है। अगर आप Full HD video में शूट कर रहे हैं तो आप ऑलमोस्ट नॉर्मल लैपटॉप में भी एडिटिंग कर सकते हैं। तो दोनों रेजोल्यूशन में मेन फर्क हमें यहाँ देखने को मिलता है, क्योंकि 4K में शूट करना तो चलो एक बार को मान लेते हैं आसान है, बट उस चीज़ को एडिट करके पूरा पिच करना, पूरा अच्छे से प्रेजेंट करना, वो भी एक चैलेंजिंग टास्क होता है। इसलिए Full HD video इस मामले में बढ़िया रहता है। अगर आप फ़ोन की ऐप से भी एडिटिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर भी Full HD video अच्छे से कॉम्पेटेबल होती है और जो वर्क फ्लो है, जो एडिटिंग है, वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलती है Full HD resolution में, मोस्टली डिवाइसेस में। स्लो मोशन वीडियोस की बात करें तो गाइस 4K resolution में चाहे आप महंगा DSLR ले लें, mirrorless camera ले लें, उसमें भी हमें 4K का जो ऑप्शन है वो 60 फ्रेम पर सेकंड पर मिलता है। बट अगर हम Full HD video की बात करें तो चाहे वो फ़ोन हो या फिर आजकल लेटेस्ट DSLR, mostly DSLR में हमें 120 फ्रेम पर सेकंड या फिर 240 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड देखने को मिल जाती है। एंड गाइज अगर आपको Frames Per Second नहीं पता, एक नया शब्द लग रहा है कि Frames Per Second होता क्या है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आपको यहाँ पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से उस बारे में भी नॉलेज ले सकते हैं, बहुत ही काम की चीज़ है। तो अगर आप सिनेमैटिक वीडियोस बनाना चाहते हैं, स्लो मोशन वीडियोस बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए Full HD resolution ज़्यादा बेटर रहता है, क्योंकि मोस्टली कैमराज में ज़्यादा Frames Per Second का ऑप्शन हमें Full HD resolution में ही मिलता है, 4K में नहीं मिलता। इन सभी चीज़ों के अलावा गाइस जो सबसे बड़ा फायदा Full HD video resolution का है वो है कॉम्पैटिबिलिटी। एक तरह से अभी मार्केट में स्टैंडर्ड जो रेजोल्यूशन है वो Full HD है, चाहे वो कोई भी डिवाइस हो। तो Full HD video जो है मोस्टली सारे डिवाइसेस के साथ कॉम्पैटिबल होता है। बट अगर आप 4K video की बात करें तो 4K video कुछ ही डिवाइसेस में प्लेबैक करती है, मतलब कुछ ही डिवाइसेस में वो चलती है सही से, बाकी डिवाइसेस को सपोर्ट नहीं करती। चाहे आप कोई भी स्क्रीन लगा लीजिए, मान लीजिए आपके कार के अंदर कोई डिस्प्ले लगी हुई है, मान लीजिए आपका कोई डिवाइस है जिसमें आप वीडियो देखना चाहते हैं, तो उस तरह की डिवाइसेस में 4K का अभी ऑप्शन पूरी तरह से कवर नहीं कर पाया है हर डिवाइस में। तो इसलिए Full HD video उस तरह की चीज़ों में भी काफ़ी ज़्यादा बेटर रहती है। बट 4K video को जब तक आप Full HD video में डाउन स्केल नहीं करेंगे तब तक वो सारे डिवाइसेस में रन नहीं करेगी। अब चलते हैं guys last benefit of full HD video की तरफ, जो है less data consumption. 4K video को पूरा तैयार करने के लिए गाइस आपको अच्छा एडिटिंग सेटअप तो चाहिए ही चाहिए, बट उसके अलावा आपको मेमोरी कार्ड भी ज़्यादा चाहिए। मान लीजिए आप 4K video record कर रहे हैं तो 4K की जो वीडियो रिकॉर्डिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी होती है, जिसके लिए आपको ज़्यादा स्टोरेज वाला मेमोरी कार्ड और हाई स्पीड मेमोरी कार्ड चाहिए होगा। और इस तरह के मेमोरी कार्ड गाइस काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव आते हैं। और अगर आप फ़ोन की भी बात करें तो फ़ोन में भी 4K video shoot करने पर हो सकता है आपकी जो स्टोरेज है फ़ोन की वो जल्दी जल्दी ख़त्म होने लग जाए। तो गाइज ये फ़र्क है दोनों रेजोल्यूशन में। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप एज ए वीडियोग्राफर कौन सा आपके लिए बेस्ट है, कौन सा आपके लिए सूटेबल रहता है। अगर आप अच्छा चार्ज करते हैं, आप एक ओवरऑल बढ़िया क्वालिटी चीज़ डिलीवर करना चाहते हैं, आपका बजट अच्छा है, तो आपके लिए 4K video best है। एंड अगर आप नॉर्मल शूट करते हैं, आपके पास एक नॉर्मल एडिटिंग सेटअप है, तो आप guys full HD resolution select कर सकते हैं। So thanks for watching guys, I hope आपको Full HD video और 4K में फ़र्क पता लग गया होगा। इन केस अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। मैं आपका होस्ट और दोस्त पूरी कोशिश करूंगा आपके हर क्वेश्चन के आंसर देने की। एंड वीडियो अच्छी लगी तो गाइस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में। आप सभी अपना ख्याल रखें।